हलो फ्रेंज कैसे हूँ आप सब आई होप कि आप सब अच्छे होंगे आज मैं आपसे अर्बी के पत्तों से बनने वाले पकोडे की रेसिपी सैर करने जा रही हूँ तो चलिए थे आर्बी पत्व में किन चीजों की ज़रुबट पढ़ेगा यहां मैंने अर्भी के पत्व को पहले से वासकर के रखा है अर्भी के पत्व को हमें अच्य से बारिक कट करे ले ना है यहां मैंने चार से पांच अर्भी के पत्तों को बारिक चॉप कर लिया है मैंने यहां एक बॉल में हाप के टोरी बेशन दिया है मैंने यहां वन टीश्पून कश्मिली लानुच का पॉडर लिया है यहां मैंने हाप टीश्पून हल्दी पॉडर लिया है यहां मैंने टू टीश्पून नमक लिया है नमक आप अपने स्वादनों सार दे सकते हैं कम्या जादा मैंने यहां फोर टीश्पून अमचुर पॉडर एड़ किया है अब इसमें अर्भी के पत्तों को भी एड़ कर दी अब हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालके मिक्स करेंगी एक साथ ज्यादा पानी नहीं डालना है दे कि अब आपके कुछ इस तरह से होने चाहिए मैंने एक पैन में रिफेंड ओयल डालके इसे करम करके रखाया है अब हतेलियों में थोड़ा पानी लगा ले और थोड़ा सा बैटर ले ज्यादा नहीं दीना है और इसे प्रेस करें देखी कुछ इस तरह से इसे ओयल में डाल दें हमें इसे मीडियम फ्लैम पे ही फ्राई करना है क्योंकि इसमें अर्बी के पत्ती है इसी तरह एक इक करके सारे पकोड़े को ओयल में डाल के छान ली ये देखिए फ्रेंड्स हमारे पकोड़े फ्राई हो रहे हैं आपको इसे मीडियम फ्लैम पे ही फ्राई करना है यह देखियो फ्रेंट्स हमारे पकोडं़ एक साइट से पक चुके हैं अभ आप दुश्री साइट से भी इसे अच्छे से फ्राई कर लेए अभ आप इसका फ्रेम हाई कर सकती है अदुछ इस तो आरे पकोड़े को ने दो at उसके बाद ही आपको फ्रेम को हाई करना है अब हम इसे हाई फ्रेम पे क्रिश्पी कर रहे है हमें पकोड़े को गॉल्डन ब्राउन करना है अब हमारे पकोड़े गॉल्डन ब्राउन हो चुकी है अब आप इसे एक प्लेट में निकाल लें बाकी बच्चे हुए जितने पकोड़े हैं उसे भी हमें सेम प्रोसेस से फ्राई कर लीना है बीच बीच में से अच्छे से चलाते रहें नहीं तो आपके पकोड़े एक साइट से जादे ब्राउन हो जाएंगे देखेंगे फ्रेंस मारे पकोड़े कितने अच्छे फ्राई हो रहे है इस वह हमारे पकोड़े गॉल्डोर ब्राउन हो चुकी हैं अब आप इसे भी प्लेट में निकाल लें तो चलीए चलते हैं अब हम पकोड़े को सब कर लेती हैं कि अटिक कैई को रख लिए यहां मैंने अर्भी के पत्तों के पकोड़ी को को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीए और बगरने पेल आइकन को भी जरूर प्सक्राइब जरूर करते हैं जिससे कि मिन आने वाले वीडियो को नौुट्रिक्टे अब वीडियो पसंद आने पर हमें कमेंट करते भी जरूर बताएं और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में बने रहें